प्रतिभा मेरे देश की प्रतिभा मेरे देश की प्रतिभा मेरे देश की प्रतिभा मेरे देश की।
DMT News प्रस्तुत प्रतिभा मेरे देश की khass baat आपके साथ। मैं अर्जुन सिंह आप सभी का स्वागत करता हूँ। आज हमारे साथ हैं एक ऐसी प्रतिभा के धनी जिनका परिचय मैं चंद पंक्तियों द्वारा देना चाहूँगा। परिंदों को मिलेगी मंजिल यकीनन, परिंदों को मिलेगी मंजिल यकीनन, ये फैले हुए उनके पर बोलते हैं। अक्सर वो लोग रहते हैं खामोश जमाने में जिनके हुनर बोलते हैं। आप हैं चंद्रपुर के लोकप्रिय नेता vinod dattatray जी, और आपका बहुत बहुत स्वागत है।
आपका भी बहुत मुलाकात के लिए हमारा चयन किया और हमसे संवाद करने की संदर्भ में इच्छा व्यक्त की। धन्यवाद।
सर जी, मेरा पहला प्रश्न आपसे यह है कि समाजकारण एवं राजकारण में आने की शुरुआत कब और कैसे हुई?
मेरे स्कूली डेज से ही इसकी शुरुआत हुई। मुझे सौभाग्य प्राप्त हुआ कि 1977 में जैसा ही इमरजेंसी ख़त्म हुई और जनता पार्टी का राज आया, तब मैं दसवीं कक्षा में था और दसवीं कक्षा के इमरजेंसी हटने के बाद सब लोकतंत्र की स्थापना हो गई थी। तो दसवीं कक्षा में ही मुझे मेरे स्कूल ने, उस समय जूनियर कॉलेज एंड स्कूल में लगभग डेढ़ से दो हज़ार विद्यार्थी थे, सबने मुझे गैदरिंग प्रेसिडेंट का, गैदरिंग प्रेसिडेंट के स्वरूप में चयन किया। इलेक्शन हुआ और वो इलेक्शन के बाद पहली बार चंद्रपुर में हमारे स्कूल में गैदरिंग और इनॉग्रल फंक्शन के लिए भारत के अभी जिनको अवार्ड मिला आ, आ, इसका I think Nanaji Deshmukh Bharat Ratna का, वो और उस समय की बहुत लड़ाकू नेता थी मृणालताई गोरे, जिन्होंने दिल्ली नहीं बोल सकते कि महाराष्ट्र को हिला दिया था, वो दोनों आ, मेरे फंक्शन में आए और मुझे उनके साथ डायस शेयर करने का मौका मिला। मेरा उत्साह उसी समय बढ़ा और कॉन्फिडेंस बिल्टअप हुआ। उन्हें 1977 में मैं पहली बार उनके साथ डायस शेयर किया, तब से मेरी शुरुआत हो गई। और उसके बाद में तो फिर आपको पता है कि जनता कॉलेज और बाकी सब चीज़ों में विद्यार्थी का नेता बन के मैंने बहुत सारे आंदोलन किए और इस प्रकार से डेवलप होती गई।
जी। पार्षद रहते हुए नगर अध्यक्ष के रूप में गयाचरण त्रिवेदी जी तथा रमेश कोतपल्लीवार जी, इनका कार्यकाल आपने देखा है, तो उस समय में और आज के वातावरण में हम क्या अंतर देख सकते हैं?
देखिए, जब मैं पार्षद करके पहली बार 1985 और दूसरी बार 1990 में महानगर पालिका, नगर पालिका थी उस समय, सेवा करने का जब मौका मुझे मिला, उस समय पहली बार तो 10 साल के बाद चुनाव हुआ था, धन्नू महाराज चुन के आए थे, उनका भी कामकाज नज़दीक से देखा मैंने।
तो उस समय का कामकाज देखिए, उस समय बजट हुआ करता था अपना छः करोड़ बयालीस लाख चंद्रपुर शहर का। और चंद्रपुर शहर में जस्ट कुछ एरिया जैसा पड़ोली तक का एरिया ऐड हुआ था। पहले चंद्रपुर शहर अपना मर्यादित था वरोड़ा नाके तक के।
जी जी।
तो उस समय का कामकाज देखा, उस समय धन्नू महाराज जी के कामकाज की शैली देखा। उसके बाद 1990 में रमेश कोतपल्लीवार नगराध्यक्ष बने, उनका भी कामकाज देखा। उसके बाद पंचानवे तक फिर से फेरबदल हुआ, धन्नू महाराज आए। लेकिन एक अलग शैली थी चंद्रपुर में राजनीति की। सेवाभावी वृत्ति से लोग काम करते थे, करप्शन की बू नहीं थी। महानगर पालिका में, नगर पालिका में हम पार्षद बोल के जाते थे तो ऐसा लगता था कि अपने को कुछ देना है, इस शहर के बारे में कुछ अच्छा सोचना है। दुर्भाग्य की बात यह रहती थी कि शहर के जितने वार्ड रहते थे, जैसा उस समय चौहत्तर वार्ड थे, फिर चौपन वार्ड हुए। लोकतंत्र की ये अवस्था है और स्वीकारना भी पड़ेगा कि आ, सभी पार्षद एक जैसे मानसिकता के नहीं रहते। कुछ चुनिंदा पार्षद ऐसा रहता है, उनको ऐसा लगता है कि कुछ बैकवर्डनेस दूर होना होना चाहिए, कुछ अच्छे डेवलपमेंट होना चाहिए। कुछ पार्षद को ऐसा लगता है कि मैं खाली म्यूनसिपालिटी के पुरता ही मेरी मर्यादा है, मेरे वार्ड का ही काम मेरा अंतिम काम है, शहर की सुधारना या शहर का डेवलपमेंट ये उनके दिमाग में नहीं रहता। इस प्रकार की सोच उस समय थी। देखिए, मैं आपको बताऊंगा कि हम चंद्रपुर शहर और जलगांव शहर एक जैसा था। जलगांव शहर का बजट चंद्रपुर शहर से 12 लाख से कम था, लेकिन जलगांव की जिस तरक्की का हमने स्पीड देखा, गति देखी, जलगांव 10 साल में, 15 साल में 100 करोड़ के ऊपर पहुंच गया और हम मुश्किल से 22 करोड़ पे बजट पे पहुंचे थे। तो कहीं ना कहीं थोड़ा बहुत हमको दुख यह है कि हमारी लीडर, लीडरशिप जो म्यूनसिपालिटी में होनी चाहिए थी वो उस विजन की नहीं थी, प्रामाणिकता थी, काम करने का आ, मतलब ये था, हुनर था, लेकिन लीडरशिप वो व्यापारी माइंड से डेवलप नहीं हो सकी। इसलिए चंद्रपुर थोड़ा सा जो स्पीड में जलगांव डेवलप हुआ वो स्पीड में नहीं हो सका। ये एक फ़र्क है। और अभी का अगर देखें तो अभी वो विजन के लोग नहीं आते महानगर पालिका में, वो सोचते नहीं और राजनीति के अड्डे बन गए। ये बड़ी दुख की बात है, क्योंकि महानगर पालिका, नगर पालिका, जिला परिषद ये डेवलपमेंट के अड्डे होना चाहिए, तो ये राजनीति के अड्डे बन गए। कहीं ना कहीं दुख है हमें कि इसमें थोड़ी सुधारना होनी चाहिए और जो स्पीड होनी चाहिए चंद्रपुर को सुधारने की, जो काम लेना चाहिए वो चंद्रपुर को सुधारने की, वो मुझे उतनी ज़्यादा दिखती नहीं और उससे मैं उतना आ, मतलब सेटिस्फाइड नहीं हूँ। ये दुर्दैव से मुझे कहना पड़ रहा है।
सर जी, जो दारूबंदी का निर्णय चंद्रपुर जिले के लिए लिया गया, वो निर्णय आपके मुताबिक कितने परिषद सही था या गलत था?
मुझे ऐसा लगता है कि थोड़ा सा भावनिक निर्णय था वो। अब हम ग्लोबली अगर सोचते हैं, विचार करते हैं, तो लोग डेवलपिंग कंट्रीज़ पर्यटन को बहुत ज़्यादा महत्व देते हैं और जहाँ जहाँ पर्यटन है वहाँ सब सुविधा होनी चाहिए, इस प्रकार की सोच है। चंद्रपुर ज़िले की अगर हम बात करते हैं तो इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट बहुत है, ताड़ोबा जैसा अभयारण्य है, पर्यटन के लिए बहुत वाव है और इस ज़िले में इस प्रकार की बंदी करना, मैं सोचता हूँ कि ठीक है, बहुत ज़्यादा गरीब लोग जो व्यसनाधीन होते हैं उनको सुधारने के हिसाब से ये शायद निर्णय लेने की कल्पना राजनीतिक लोगों के दिमाग में आई होगी। पर हुआ ऐसा कि 1972 के पहले पूरे महाराष्ट्र में दारूबंदी थी
जी।
और बहत्तर के पहले जब दारूबंदी थी तो दारू चालू क्यों हुई महाराष्ट्र में, इसके गहराई में जाना पड़ेगा अपने को।
जी।
उस समय दारूबंदी रहने के कारण बहुत सारे लोग जो मजदूर टप्पे के थे, काश्तकार थे, इम्प्योर दारू पीते थे, मतलब विषारी दारू नशा करने के लिए पीते थे और उससे मौत का परसेंटेज बढ़ गया।
जी।
तो सरकार ने उस समय ऐसा सोचा, उस समय तो गांधी विचारधारा थी, सरकार ने उस समय ऐसा सोचा कि भाई इम्प्योर दारू पीने से लोग मरते हैं तो उससे अच्छा प्योर दारू लोगों को देंगे, थोड़ा बहुत शौक वो करेंगे और कम से कम मौत का परसेंटेज तो कम हो जाएगा।
जी। जी।
तो उसके तहत बहत्तर में दारू चालू हुई। फिर दारू चालू होने के बाद में सब कुछ ठीक रहा, बहुत सारे लोग व्यसनाधीन भी हो गए। वर्धा में हमने बंद किए, वर्धा में अनसक्सेस हुआ। गढ़चिरौली में हमने लगत का हमारा जिला है बंद किए, वहाँ अनसक्सेस हुआ। दारूबंदी करना था तो पूरे महाराष्ट्र में करना था, या फिर दारूबंदी के पहले तुम लोगों को ये प्रबोधित करो या प्रबोधन करो कि भाई तुम दारू पीने के दुष्परिणाम क्या है, उसको परावृत्त करो ना। कोई भी चीज अगर तुम दबाने की कोशिश करोगे तो वो डबल स्पीड से ऊपर आएगी। वैसा ही दारूबंदी का हुआ। तुमने दारूबंदी ऐलान कर दिया, अनाउंस हो गई, पूरे इकोनॉमी पे असर आया। दूसरी तरफ हमारी कोई सिस्टम ऐसी इस्टेब्लिश ही नहीं हुई कि भाई कड़क दारूबंदी की अमल बजावनी हो जाए। पूरी इलीगल दारू यहाँ आने लगी, इम्प्योर दारू आने लगी और गुंडागर्दी बढ़ गई। आप देखेंगे रेशो अगर, तो दारूबंदी के पहले जो रेशो था, मेरे पास आरटीआई के तहत आया, वो रेशो का टू टाइम्स या थ्री टाइम्स रेशो गुंडागर्दी का बढ़ गया। अब हमारा ऐसा मानना है, अगर बंद करना था तो एक डिस्ट्रिक्ट बंद करके हम हासिल कुछ नहीं करेंगे।
हम महाराष्ट्र की बंद करते थे या फिर चंद्रपुर ज़िले में इस प्रकार की यंत्रणा पहले कार्यान्वित करते थे कि अभी इस ज़िले में दारू नहीं आएगी, कोई बूट लेकर काम नहीं करेगा, तो सही मायने में उसका इफेक्ट आता था। लेकिन ये सिस्टम ही हमारे पास नहीं थी और हमने दारूबंदी अनाउंस कर दी। उससे क्या हुआ, इकोनॉमी पे असर आया, पर्यटन पे असर आया। चंद्रपुर ज़िले का बहुत सा बिजनेस यवतमाल चले गया, नागपुर चले गया। चंद्रपुर ज़िले में होटल, बहुत सारे इंडस्ट्री पे इफेक्ट आया और इकोनॉमी पे इफेक्ट आया। और दारूबंदी के कारण मुझे नहीं लगता कि नशा मुक्त चंद्रपुर हुआ, उल्टा ड्रग्स आने लगा, गलत नशा लोग करने लगे। तो ये शत प्रतिशत इसका सक्सेस हुआ ऐसा मानने वालों में से मैं नहीं हूँ।
हाल ही में हम देख सकते हैं कि करोड़ों की गटर योजना चंद्रपुर में आई थी, जिस कारण शहर के पूरे रास्ते खोद दिए गए थे। लोगों को बहुत असुविधा हुई थी, स्कूली विद्यार्थियों को बहुत ही असुविधा हुई थी। इतनी असुविधा का सामना करने के बाद भी गटर योजना हमारी जानकारी के अनुसार पूरी तरह से फेल हो चुकी है। इस विषय में आपका क्या कहना है?
देखिए, ये जो अंडरग्राउंड सीवरेज सिस्टम है उसमें पैसा किसका गया? आपका और मेरा गया।
जी।
सौ करोड़ का बजट था और सौ करोड़ आज इस चंद्रपुर शहर को आपके माध्यम से बताना चाहता हूं गड्ढे में है। सौ सौ करोड़ की उपलब्धि क्या है? कुछ भी नहीं। देखिए, दस साल हो गए, सारा सारा शहर खोद डाले थे हमने, जहां वहां धूल। लेकिन जो चीज़ अनप्रोडक्टिव काम पे खर्चा हुई उसका अंतिम नतीजा हम कुछ देख नहीं रहे। मैं आपको बताता हूँ, फिर से जलगांव का उदाहरण दूंगा। जलगांव में एक चीज़ में करप्शन हुआ तो वहाँ के लोगों ने उठाव किया और उस समय के लोक प्रतिनिधि आज भी जेल में है। सूरज दारा जैन जैसा आदमी जेल में है। और हम देख रहे हैं अपने आंखों से कि सौ करोड़ आज गड्ढे में है, एक पैसे की उपलब्धि नहीं है और हम सब लोग चुप बैठे हैं। उसमें आप और हम दोनों दोषी हैं, मैं मानता हूं, क्योंकि हम लोग अपने आंखों से देख रहे हैं कि हमारे पैसे का कुछ भी उपयोग नहीं हुआ। ऐसी योजनाएं पूरे अभ्यास के तहत लाना चाहिए। बीच में जब बाढ़ आई थी तो उस समय के मुख्यमंत्री पृथ्वीराज चौहान, अजीत पवार आए थे, उन्होंने कहा था कि नदी में ये सीवरेज सिस्टम का आउटर कैसा रखे।
जी।
उन्होंने हिदायत दी उस समय के कलेक्टर और म्यूनसिपालिटी को कि ये किसने किया। तब से ये, ये जो सिस्टम है इसको दबाने की कोशिश हुई। और मैं ये पूछना चाहता हूँ आपके माध्यम से महानगर पालिका में, आज की महानगर पालिका में ये वो कार्यान्वित कब होगी? वो सौ करोड़ का उपयोग कब होगा? या फिर वो सौ करोड़ अगर वेस्ट गए होंगे तो उसके लिए जिम्मेदार किसको तय करेंगे? किसी को तो भी अकाउंटेबिलिटी लेना पड़ेगा ना, किसी को तो भी जिम्मेदार करना पड़ेगा ना, जिम्मेदारी फिक्स करना पड़ेगा ना। तो ये हम हमको अधिकार है एक नागरिक के तहत पूछने का कि वो जो अंडरग्राउंड सीवरेज सिस्टम है उसका क्या हुआ और वो क्यों नहीं इम्प्लीमेंट कर पाए, ये पूछने का अधिकार हमारा है। मैं ये चीज़ के लिए बहुत आपको बधाई दूंगा कि आपने ये सवाल को उजागर किया, पब्लिक ने, पब्लिक में अवेयरनेस आना चाहिए।
हाल ही में जो चुनाव हुए हैं उसमें बाळूभाऊ धानोरकर जी बहुमतों से विजय हुए हैं, परंतु जब इन्हें सीट देने का विषय था कांग्रेस से, बहुत ज़्यादा परेशानियों से इन परेशानियों का इन्हें सामना करना पड़ा, परंतु चंद्रपुर की जनता का बहुत बड़ा इन्हें योगदान रहा। तो इस विषय में आप क्या कहना चाहेंगे?
चंद्रपुर की जनता बहुत ही सुलझी हुई जनता है। इतना विरोध हुआ उनके सीट के बारे में, फिर भी जन, जनता ने उनके पक्ष में वोट डाला, उनको चुना के लाया। महाराष्ट्र में पहले व्यक्ति है, पहले एकमेव खासदार है कांग्रेस के कि जो चुन के आए। ठीक है, कांग्रेस की एक सिस्टम है। कांग्रेस के सिस्टम में पूरे हिंदुस्तान भर का विचार किया जाता है। मेरे जैसा छोटा आदमी या कोई एक आधे डिस्ट्रिक्ट का आदमी अपनी कितनी भी दिल के गहराई से अपनी अगर डिमांड रखता है तो उसके ऊपर इमीडिएट एक्शन नहीं होती, क्योंकि हम लोगों की सिस्टम बड़ी अलग तरीके की है। हम लोग पूरा व्यापक सोचते हैं और हमारी जो दिल की गहराई की बात है कभी-कभी हाईकमांड के कानों तक जाती नहीं, तो इसलिए कभी-कभी ऐसा सामना करना पड़ता। अब देखो, बाळू धानोरकर जी चुन के आने वाले थे, ये सब पब्लिक को मालूम था, पूरे कांग्रेस के लोगों को मालूम था, लेकिन उनकी उम्मीदवारी के बारे में हाईकमांड के पास सच्चाई गई नहीं थी।
हमारी जानकारी के अनुसार सर जी की कांग्रेस के ही बहुत सारे जो नेता है वो बिल्कुल नहीं चाहते थे कि बाड़ू भाऊ धानोरकर जी को सीट मिले, क्योंकि उन्हें ये पता था कि ये विजय हो गए तो ये कहीं ना कहीं हमारे पर भारी पड़ेंगे। इस बात को आप सत्यता से बोले, ऐसा मैं चाहता हूँ।
राजनीति में तो स्पर्धा होती रहती है, स्पर्धा होनी भी चाहिए, लेकिन ये सच्चाई के साथ भी जाना पड़ेगा कि जीत के आने वाला कौन है। हमारे में से भी काफ़ी लोग थे जो चाहते थे कि नहीं, हमने इतने सालों से पार्टी की सेवा की है तो किसी बाहर के लोगों को नहीं जाना चाहिए, हम ही दावेदार हैं और हमें ही सीट मिलना चाहिए। लेकिन अगर मैं पार्टी का सच्चा कार्यकर्ता हूं तो मैं पहले ये सोचूंगा कि मेरे से बढ़कर विनिंग कैपेसिटी किसकी है, उसको जानी चाहिए। ये सोच अगर हमारे में रहती थी तो उनको उतनी तकलीफ नहीं जाती थी धानोरकर जी को सीट मिलने के लिए। लेकिन दुर्दैव से कहना पड़ता है कि हम लोगों में कंपटीशन रहती है, हम ये सोचते हैं कि नहीं, बाहर के किसी व्यक्ति को जाना नहीं चाहिए। तो ये जनता ने साबित करके दिया ना कि तुमने जो कैंडिडेचर बनाया, कैंडिडेट जिसको बनाया, वो जनता चाहती थी उसको और उनको चुना के लाया।
इतने वर्षों के बाद आज चंद्रपुर में कांग्रेस को एक बहुत अच्छी संधि मिली है, परंतु आज भी ऐसी चर्चा है कि कुछ आपसी मतभेद के चलते आपको ऐसा नहीं लगता कि इससे बहुत बड़ा नुकसान हो सकता है?
नहीं, मतभेद तो जिंदेपन का लक्षण है। हम ये चाहते हैं कि इनर पार्टी मतभेद नहीं होना, मनभेद मतलब मनभेद नहीं होना चाहिए।
जी।
उसका प्रयास हम जैसे कुछ लोग करने की कोशिश करते हैं, लेकिन हम उतने बड़े नहीं, हम छोटे हैं, उम्र से भी छोटे हैं, एक्सपीरियंस से भी छोटे हैं, तो हम हमारे बड़े नेताओं को तो नहीं बोल सकते। कुछ नेता हमारे से शायद उम्र में कम है लेकिन हुद्दे से बड़े हैं, उनका भी कहीं ना कहीं ईगो रहता है कि भाई मैं इनका क्यों सुनूं। लेकिन ये आम कार्यकर्ता की भूमिका है। हम कार्यकर्ता को ये लगता है कि हमारे नेताओं में कभी मतभेद नहीं रहना चाहिए। हमारे नेता अगर इकट्ठा सबको दिखे ना तो कार्यकर्ता को सबसे ज़्यादा आनंद और खुशी मिलती है।
ये नेताओं को समझना चाहिए ना। नेताओं ने सोचना चाहिए कि मैं क्यों जो आपस में एक दूसरे के साथ लड़ूं, मेरा कार्यकर्ता जब नहीं चाहता तो मैंने क्यों आपस में मतभेद करना। नेता अगर ये सोच के रहेंगे तो मैं आपको बताता हूँ, कांग्रेस को चंद्रपुर से कोई हरा नहीं सकता, नहीं हरा सकता। कांग्रेस बेस है, पूरे विदर्भ में कांग्रेस का एक बेस है। पर ये सोच सब में आनी चाहिए। जैसा कार्यकर्ता सोचता है कि मेरा नेता झगड़ना नहीं चाहिए एक दूसरे के साथ, वैसा नेता ने भी सोचना चाहिए कि कार्यकर्ता की इच्छा है मैं नहीं झगड़ूँ तो नहीं झगड़ना चाहिए।
नोटबंदी का जो निर्णय लिया गया, हम देख सकते हैं कि बहुत से नागरिकों को असुविधा हुई नोटबंदी के चलते। आपके मुताबिक नोटबंदी का निर्णय सही था या गलत? यदि सही था तो कैसे, और यदि गलत था तो वो कैसे?
सवाल ऐसा है कि उन्नीस हाँ, दो हज़ार सोलह में हमने ये निर्णय लिए। निर्णय छः बजे होता है, रात को बारह बजे से नोट आज के बाद ये कागज़ का टुकड़ा रह जाएगा, इस प्रकार की घोषणा हुई। देखिए, इंडियन इकोनॉमी जो है, इंडियन इकोनॉमी बहुत सी रूरल बेस इकोनॉमी है। मनमोहन सिंह जी ने जब प्रधानमंत्री के रूप में दस साल इस देश की सेवा किए तो उनका सोचने का जरिया, नज़रिया कुछ अलग था। ग्रामीण इकोनॉमी वो स्ट्रांग करना चाहते थे और इंडिया की जो इकोनॉमी, ग्रामीण इकोनॉमी अगर स्ट्रांग रही तो इंडिया बहुत मजबूत रहेगा। आपने देखा होगा डोनाल्ड ट्रंप जी के पहले मिस्टर जो प्रेसिडेंट थे बराक ओबामा, और सारे यूरोप कंट्रीज़ में इकोनॉमी वीक हो गई थी, मंदी का दौर चला था, लेकिन इंडिया को उसका असर नहीं हुआ क्योंकि इंडिया की इकोनॉमी ग्रामीण बेस थी, गांधी जी के आइडियोलॉजी पे बेस इंडिया इकोनॉमी रहने के कारण, और मनमोहन सिंह जी ने बड़ी स्ट्रांग ग्रामीण इकोनॉमी स्ट्रांग करने के कारण उस पर फ़र्क नहीं पड़ा, हिंदुस्तान में मंदी नहीं आई, इंडिया में मंदी नहीं आई। लेकिन आप देखेंगे 2016 में जैसा ही नोटबंदी का निर्णय लिया तो कुछ सोचे बगैर, किसी से डिस्कस किए बगैर, ये दुर्दैव की बात है कि हिंदुस्तान के आरबीआई के गवर्नर को नहीं मालूम, हिंदुस्तान के फाइनेंस मिनिस्टर को नहीं मालूम कि हमने नोटबंदी की है और इस प्रकार का निर्णय मोदी जी ने ले लिया। खुद के मतलब लोकप्रियता के लिए इस प्रकार का निर्णय लेना और उसके दुष्परिणाम भी देखे हमने। इकोनॉमी पे असर आया, बहुत सारे उद्योग बंद हुए, बहुत लोगों का रोजगार छीना गया। ये ऑनलाइन पेमेंट वगैरह की जो बात करते थे, ये ठीक है जो डेवलप कंट्री है, लेकिन हम लोग उतने डेवलप नहीं है, हम लोग विकसनशील देश में आते हैं, हम अभी भी ग्रोन अप कर रहे हैं, उनके लिए ठीक था, लेकिन हमारे हिंदुस्तान के लिए, भारत के लिए वो नोटबंदी का निर्णय बिल्कुल गलत था। बहुत पीछे आए, दस साल पंद्रह साल अपन पीछे आए। लेकिन मोदी जी भावनिक आह्वान करते थे, उन्होंने कहा कि देखो मुझे पचास दिन दो, पचास दिन में अगर नोटबंदी सक्सेस नहीं हुई तो जिस चौराहे पे बुलाएंगे उस चौराहे पे मैं आ जाऊंगा, मुझे फांसी दे देना। इस प्रकार का भावनिक आह्वान किया लोगों ने, ठीक है, लोगों ने उसके बावजूद भी सहन कर लिए। बहुत सारे लोग लाइन में रह के बेचारे मृत्यु हो गया उनका।
दुर्दैव की बात यह है कि मोदी जी ने भी आ, मतलब उसकी तीव्रता कम करने के लिए खुद के माँ को भी लाइन में खड़ा रखा कि देखो मैं सर्वसामान्य आदमी के जैसा अपने माँ को भी मेरे जाना पड़ता है पैसे निकालने के लिए बैंक में। ये सब शोबाजी थी, उससे बहुत नुकसान हुआ। नोटबंदी के कारण हम दस साल पीछे आए, ऐसा मानने वालों में से मैं हूँ, क्योंकि हमारी ग्रामीण इकोनॉमी पे चोट बैठी डायरेक्ट। इसीलिए नोटबंदी का निर्णय गलत था, ऐसा मेरा मानना है व्यक्ति के रूप में। वैसा मैं कॉमर्स का विद्यार्थी हूँ, थोड़ा बहुत अर्थशास्त्र जानता हूँ। अर्थशास्त्र में सब लोगों से चर्चा करके इस प्रकार का निर्णय लेना चाहिए। अच्छा, नोटबंदी किया आपने, हज़ार का नोट कैंसिल किया, पाँच सौ का नोट कैंसिल किया, लेकिन दो हज़ार का नोट डाल दिए। अब जब बैक ब्लैक मनी आपको ख़त्म करना था, ऐसा आपका कहना है, तो फिर हज़ार का नोट बंद करके दो हज़ार का नोट चालू करने में क्या आइडियोलॉजी है नोटबंदी का, क्या संबंध आता? पूरी फेल हुई, इंडियन इकोनॉमी पे इसका बुरा असर हुआ और हम लोग नुकसान में आए।
आज कोई भी मरीज को बहुत तकलीफ होती है, उसे प्राइवेट दवाखाने ले जाया जाता है, तो वहाँ पर कहा जाता है कि पहले ऑक्सीमीटर से इनको चेक कीजिए। अगर वो 95 के नीचे आते हैं, 75 तक आते हैं, तो उन्हें डॉक्टर एडमिट ही नहीं कर रहे हैं, वो रिस्क नहीं लेना चाहते किसी भी तरह से। तो सर जी ये कहाँ तक सही है?
मैंने एक नागरिक के तहत बीच में वीडियो डाला था, शायद आपके देखने में आया कि नहीं देखने आया मुझे पता नहीं। मेरी मांग यही थी कि कोविड के अलावा बाकी भी बीमारियां हैं, कोविड ये अकेले बीमारी नहीं बची, बाकी बीमारी के तहत जो कोई प्राइवेट हॉस्पिटल में या गवर्नमेंट हॉस्पिटल में जा रहा था तो उसको बोलते थे कि हम लेते नहीं, पहले तुम कोविड टेस्ट कराओ। तो वो बेचारा जिसको हार्ट अटैक हुआ, जिसको निमोनिया हुआ, जिसको अस्थमा का, जिसको किडनी स्टोन हुआ, वो कहाँ जाएगा? तो ऐसे लोग काफ़ी लोग मर गए और बाद में उनकी टेस्टिंग में कहा गया कि इनको कोरोना हुआ। मैं आपको बताता हूँ, ये सब चीज़ गलत थी, ये सिस्टम के लोगों का फेल्यूर है। सिस्टम के लोगों ने कोविड और नॉन कोविड का डिवीज़न करना चाहिए था यहाँ के मेडिकल ऑफिसरों ने, और नॉन कोविड पेशेंट को भी जो पहले ट्रीटमेंट मिलती थी वैसी ही प्रायोरिटी देके ट्रीटमेंट देना चाहिए था। इनका पूरा के पूरा कंसंट्रेशन कोविड में था, इसलिए नॉन कोविड लोग जो बेचारे दूसरे बीमारी के तहत जा रहे थे उनकी बड़ी हालत ख़राब होती थी। अभी थोड़ा सा इम्प्रूवमेंट आया है, अभी हमारे लोक प्रतिनिधियों ने उसका जायज़ा लिया और प्रॉपर इंस्ट्रक्शंस दिए, इसीलिए अभी थोड़ा सा प्रॉपर इम्प्रूवमेंट हुआ ऐसा मुझे लगता है। जो चीज़ हुई वो गलत हुई, मेडिकल सिस्टम का फेल्यूर था। तो कोविड और नॉन कोविड में फ़र्क करना ज़रूरी था। हर कोई बीमारी को बीमारी लेके गया तो उसको पहले टेस्ट करा के लाओ करके बोलते थे कोविड की कोई ज़रूरत नहीं थी ना, और इतना डर पैदा कर दिया कोविड के बारे में कि उसके कारण बदनाम हो गए सब।
जी। राहुल गांधी जी ने बहुत पहले एक ट्वीट किया था। ट्वीट कर उन्होंने कहा था कि जो बाहर से आने वाले विमान हैं वो तुरंत बंद करा दिए जाएं, जो कि उनकी बात को शायद नज़रअंदाज कर दिया गया। इस विषय में किस तरह से कोरोना वायरस को रोका जा सकता था, आपका क्या कहना है?
नहीं, राहुल जी ने एक अभ्यासक के नाते ग्लोबली जो देखते हैं, अभ्यासक के नाते सरकार को विनंती की थी, देखिए कोरोना महामारी चाइना में जो उत्पात मचा चुकी है वो पूरे दुनिया में फैल रही है, तो हमने प्रिकॉशन लेना है। हंसते थे उस समय राहुल गांधी को। उन्होंने कहा कि देखिए जो अब्रॉड से आता है उसको रोक लगाइए, उसको वहीं पे ख़त्म कीजिए। और जायज़ चीज़ बताए थे, ये कोई पॉलिटिक्स नहीं था इसमें। वो नहीं करने के कारण देखिए लोग बहते हैं, अभी बहुत सारे व्हाट्सएप मैसेज में आपने देखे होंगे कि जो चीज़ विमान से आई,
जी।
अमीर लोगों के अमीर लोगों के जरिए आई ना, उसकी चोट गरीबों को लगी।
जी। जी।
तो बहुत गलत हुआ। राहुल जी ने बहुत आ, सही समय में आगाह किया था। उस समय अगर हम अपने इंटरनेशनल फ्लाइट्स को बैन करते थे या प्रॉपर चेकिंग करते थे तो शायद ही कोरोना महामारी हिंदुस्तान में नहीं आती थी। अब देखिए सारे संसार में कुछ कंट्रीज ऐसे भी है कि जहाँ कोरोना नहीं पहुंचा क्योंकि उन्होंने प्रिकॉशन लिए, तो वो प्रिकॉशन हम हिंदुस्तान के लोग क्यों नहीं ले सके?
जी।
इसमें यहाँ की जो सिस्टम है, हिंदुस्तान में जो राज करने वाली सरकार है, उन्होंने उतना सीरियसली लिया नहीं। और जब उन्होंने कॉग्निजेंस लेने की कोशिश की तो थोड़ा सा धार्मिक और थोड़ा सा भावनिक और थोड़ा सा गैर जिम्मेदाराना काम किए। कोरोना रोकने के लिए लॉकडाउन वगैरह तो ठीक है, लॉकडाउन ये अंतिम उपाय नहीं था। लॉकडाउन के कारण तुमने फिर से गरीब और ग्रामीण इकोनॉमी पे चोट बैठाई, वो सही समय नहीं था।
जी।
लेकिन ठीक है, लॉकडाउन किए, लेकिन उसका जो इवेंट किए वो गैर वाजबी था। पॉलिटिशियन को या राजनीतिक आदमी को ऐसा इवेंट करने की ज़रूरत नहीं थी। तुम समझाओ, अवेयरनेस लाओ, और जो सही मायने में करने की ज़रूरत थी उसके तरफ ख्याल ही नहीं किए। जब पता है अपने को नवंबर 19 से कोरोना आ रहा है तो उसी समय से हमारी सरकार ने क्यों नहीं तैयारी की है?
जी।
जहां वहां हॉस्पिटल, ऑक्सीजन के बेड्स, वेंटिलेशन, वेंटिला क्या कहते हैं, वेंटिलेटर्स वगैरह, ये सब उपयोगी वस्तु थी, उसकी तैयारी करना चाहिए था।
वेंटिलेटर।
यहाँ पे भी मैं आप अपने चंद्रपुर की बात करूंगा, मैं तो राष्ट्रीय लेवल का आदमी नहीं हूँ।
जी।
चंद्रपुर में भी मैं ऐसा मानने वालों में से हूँ कि हमारे गवर्नमेंट हॉस्पिटल के जो डीन थे, सीएस थे, डीएचओ थे, कलेक्टर थे, उन्होंने शुरुआत में तो प्रिकॉशन किए, लेकिन भविष्य का वेद नहीं ले सके।
जी।
मार्च महीने से अगर हम तैयारी करते थे और हमारे राजनीतिक लोगों को वो आगाह करते थे, क्योंकि डॉक्टरों का काम है, मेडिकल तज्ञ का है कि इस प्रकार की ये करने की आवश्यकता है, ऑक्सीजन की बेड्स वगैरह, तो उसी समय तैयारी होती थी।
जी।
ये थोड़ा सा उसके लिए मैं समझता हूँ कि मेडिकल फील्ड के जो सिस्टम के लोग हैं, उन लोगों ने चंद्रपुर के बारे में उतनी प्रिकॉशन नहीं लिए जितनी लेना चाहिए थी। हमारे पालक मंत्री, हमारे एमपी, हमारे एमएलए सब सब फील्ड में उतरे थे, किसी ने चिंता नहीं की कि मेरे को कोरोना हो जाएगा या नहीं होगा।
उनकी उनकी बहुत आत्मीयता से तैयारी थी कि ये सब चीज़ करना है, लेकिन सिस्टम के लोग अगर सलाह नहीं देंगे, सलाह सिस्टम के लोग बताएंगे नहीं तो कैसा होगा। और उसी के कारण चंद्रपुर में धांधली मची पिछले दो महीने में, लेकिन उस पर भी हमने कमांड किए।
जी।
देखिए, मैं सिंपल बात बताता हूँ। हमारे यहाँ मेडिकल कॉलेज है, मेडिकल कॉलेज में 121 डॉक्टर सेवा में है।
जी।
एक से इक्कीस, एक सौ इक्कीस डॉक्टर में से आधे डॉक्टरों की अगर हम सेवा लेते थे और आधे डॉक्टरों को ये काम में जुटाते थे तो बहुत सारा मसला हल हो जा रहा था।
जी।
बाहर जिलों में देखिए आप, अमरावती देखिए, बाकी जगह पे देखिए, तो फटाफट उन्होंने हॉस्टल होटल को कन्वर्ट किए, इसमें कन्वर्ट किए, उसको कन्वर्ट किए, महानगर पालिका के ने वहाँ टेक ओवर कर लिया और धांधली नहीं मची। चंद्रपुर में पिछले डेढ़ दो महीने में बहुत धांधली मची, क्योंकि हमारे ये जो मेडिकल कॉलेज के जो सिस्टम के लोग थे उन्होंने काम नहीं किया इस मामले में। बहुत सारे चीज़ें हैं उसमें, जैसा आ, मैंने कहा कि पूरे डॉक्टरों की सेवा नहीं लिए, क्योंकि ये डीन का काम था ना, डीन उनका बॉस था, डीन ने लोगों को बताया नहीं, मालूम भी नहीं था 121 डॉक्टर लिस्ट में पगार जाता है उनको, एक लाख सवा लाख डेढ़ लाख पगार है, लेकिन सेवा नहीं, क्योंकि बाहर गाँव रहते बहुत सारे लोग, कुछ लोग यहाँ पे है लेकिन सेवा नहीं दे सकते।
जी। जी।
ये धांधली मच गई थी, ये सिस्टम का फेल्यूर था।
हमारे कुछ युवा दर्शक, उनका सवाल है कि सरकारी रुग्णालय की सीटी स्कैन मशीन हमेशा ही हम देखते हैं कि वो खराब होती है, सर जी इसका क्या आप निराकरण निकाल सकते हैं?
देखिए कि हमारे चंद्रपुर शहर में जब गवर्नमेंट हॉस्पिटल में सिटी स्कैन मशीन आई, उसी समय चंद्रपुर के कुछ प्राइवेट डॉक्टरों ने भी सिटी स्कैन मशीन लगाई। उनकी मशीन कभी ख़राब नहीं होती और गवर्नमेंट हॉस्पिटल की मशीन ख़राब क्यों होती? ये जो सिस्टम के लोग हैं ना, ये अपना सामान, जैसे मैंने अगर गाड़ी परचेस किया तो मैं मेरी गाड़ी की हिफाजत बराबर करता हूँ, लेकिन मैं दूसरे की गाड़ी अगर लिया और चलाने के लिए मुझे मौका दिया तो मैं अपनी गाड़ी समझ के नहीं चलाता, रफ चलाता हूँ।
जी।
इस प्रकार की शायद आ, सोच गवर्नमेंट हॉस्पिटल के ये जो चलाने वाले हैं उनकी हो सकती है। बार बार नॉन टेक्निकल लोग अगर उस, उसको अगर हाथ लगाएंगे तो बिगड़ने वाली है, और बिगड़ने के बाद में जो सिस्टम की यंत्रणा है, यंत्रणा की जो कार्य प्रणाली है वो बड़ी दुखदायक है। यानी दो सौ रुपये का भी खर्चा है तो नोटशीट बनाते, सीएस के पास भेजते, सीएस फिर नागपुर के अप्रूवल को भेजता, नागपुर वाले फिर और कहीं बम्बई भेजते, और वो जब रिपेयर होके, मतलब वो नोटशीट सैंक्शन होके आने को दो दो चार चार महीने लगते। तो ये सरकार का फेल्यूर है ना, सिस्टम का फेल्यूर है, ऐसा नहीं होना चाहिए। और मैं आपको बात बताता हूँ, अभी जो चंद्रपुर में पुरानी सिटी सिटी स्कैन मशीन है और बाकी सब डॉक्टरों का सिटी स्कैन मशीन है, वो अपग्रेड करने की ज़रूरत है।
जी।
हम लोग नागपुर में, औरंगाबाद में, पुणे में, बॉम्बे में यहाँ की सिटी स्कैन मशीन का रिपोर्ट आने के बाद में फिर डॉक्टर लोग क्यों रेफ़र करते?
जी।
तो जो उसका कॉन्फ़िगर, जो उसकी ये रहती है मतलब स्तर रहता है जिससे काउंट होता है कि किस प्रकार की मशीन है। अभी भी हम पाँच या दस साल पुरानी मशीनों पे काम कर रहे हैं तो रिजल्ट प्रॉपर आता नहीं। इसकी भी इम्प्रूवमेंट करने की आवश्यकता है। अभी चंद्रपुर शहर में अगर नई सिटी स्कैन मशीन आती है गवर्नमेंट हॉस्पिटल में तो भविष्य का वेद लेते हुए नई नई प्रकार की सिटी स्कैन मशीन लाना चाहिए और वो सिटी स्कैन मशीन को परमानेंट एक रेडियोलॉजिस्ट, परमानेंट टेक्नीशियन रहना चाहिए, टेम्प्रेरी से नहीं होगा। और उसकी जिम्मेदारी फिक्स करना चाहिए कि ये खराब हुआ तो तू जिम्मेदार है।
जी।
तो इस प्रकार करेंगे तो चलेगा। अब हम लोग जब आढ़ावा ले रहे थे कोरोना का तो हमको बताया गया कि गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज में रेडियोलॉजी सिटी स्कैन मशीन ये जो डिपार्टमेंट है उसका department of departmental head Chandrapur के एक प्रख्यात रेडियोलॉजिस्ट है, उनके यहाँ सिटी स्कैन मशीन चालू है और गवर्नमेंट की बंद है।
जी।
ये भी तो दुर्दैव की बात है ना, ऐसा नहीं होना चाहिए, कहीं ना कहीं जिम्मेदारी फिक्स होनी चाहिए।
जी जी। हमारे चंद्रपुर के नागरिकों की प्रथम स्थान पर ये शिकायत है कि कोरोना वायरस की महामारी जैसे चलते भी जो इनको बिजली बिल आया है वो बहुत ज़्यादा बढ़ चढ़कर आ रहा है बिजली बिल, इस विषय में आप क्या कहना चाहेंगे?
देखिए, बिजली के बारे में चंद्रपुर के नागरिकों की ये मांग तो हमेशा रही है कि हम चंद्रपुर जिला यानी पावर हब है, हम लोग बिजली निर्माण करते हैं। बिजली निर्माण करते करते हमको जो असुविधा होती है, देखिए चंद्रपुर के नागरिकों को मैक्सिमम अस्थमा है प्रदूषण के कारण।
जी।
जो प्रदूषण होता है, जितना कोयला जलता है, कार्बन डाइऑक्साइड निकलता है, तो हमारे कहीं ना कहीं लंग्स पे या हमारे रेस्पिरेटरी सिस्टम पे उसका असर आता है। तो हम ये सोचते हैं, हम ये मांग भी करते हैं कि हम जब इतना दुख सहन करते हैं, इतनी अड़चन सहन करके बिजली पैदा करने के लिए हम लोग वातावरण निर्माण करते हैं, चंद्रपुर में वो परवानगी देते हैं, तो कहीं ना कहीं कंसेशन हमें मिलना चाहिए। दुर्भाग्य ऐसा है महाराष्ट्र की बिजली का कि इसमें जो ट्रांसमिशन लॉस होते हैं, ट्रांसमिशन लॉस सौ रुपये में पैंतीस रुपये ट्रांसमिशन लॉस है, और वो ट्रांसमिशन लॉस का पूरा जिम्मा हम लोगों ने नागरिकों के ऊपर डाला है।
जी।
अगर मैं सौ यूनिट खर्चा करता हूँ, सौ यूनिट खर्चा करने का मेरा बिल अगर सात सौ रुपये है तो उसमें से पैंतीस परसेंट, सात सौ रुपये में से पैंतीस परसेंट यानी लगभग हो गया सात इक्कीस ढाई सौ रुपया, ये पारेशन लॉस हमारे बिल पे चढ़ के आता है, तो एक्चुअल मेरे को पाँच सौ ही आना चाहिए ना।
जी। जी बिल्कुल।
तो इस प्रकार का जो ये सिस्टम का फेल्यूर है, सिस्टम का लॉस है, पारेशन का लॉस में हमारे नागरिक की जिम्मेदारी नहीं है। ये सब चीज़ इंप्रूव होना चाहिए। बिजली जब महाराष्ट्र में सरप्लस होती है, बिजली महाराष्ट्र के अलावा छत्तीसगढ़, दिल्ली, बाकी राज्य अगर सस्ते में बेच सकते हैं तो महाराष्ट्र क्यों नहीं सस्ते में बेचती?
जी।
महाराष्ट्र में बिजली सस्ती नहीं होने के कारण बहुत सारे उद्योग महाराष्ट्र के बाहर जाते हैं।
तो हम ये चाहेंगे कि इसके ऊपर थ्रू आउट एक चर्चा होनी चाहिए, इसका सोल्यूशन निकलना चाहिए, हल निकलना चाहिए। अगर मेरे महाराष्ट्र में बिजली मैं सस्ती दूंगा तो उद्योग यहाँ आएगा ना, लेकिन मेरे बाजू का राज्य छत्तीसगढ़ अगर सस्ती बिजली देगा तो उद्योग वहाँ जाएगा।
जी। जी।
ये भी सोचने की ज़रूरत है। और इस मामले में अभी तक के किसी भी पॉलिटिकल पार्टी ने, चाहे बीजेपी है, चाहे कांग्रेस है, चाहे शिवसेना है, थ्रू डीपली सोचे नहीं है, ऐसा मुझे लगता है। थोड़ा सा डीपली सोचना चाहिए। और मेरे को जितना कम कर सके उतना कम खर्चा बिजली प्रोडक्शन के ऊपर करना चाहिए। अनप्रोडक्टिव काम जो है वो ख़त्म कर देना चाहिए। और बिजली अगर मैं डेढ़ रुपये में, दो रुपये में पैदा करता हूँ तो एक रुपया नफ़ा ढाई रुपये में बेचो, सात सात रुपये में तुम घरगुती बिजली बेचोगे तो कैसा पुराने वाला है, इसके ऊपर सोच होनी चाहिए।
सर, आपको ऐसा नहीं लगता कि विपक्ष बहुत कमज़ोर पड़ चुका है?
देखिए, अब मैं थोड़ा सा बात करूंगा आपसे कि विपक्ष की अगर मानसिकता आपको बताऊंगा तो अभी फ़िलहाल हिंदुस्तान में कांग्रेस पार्टी विपक्ष में है।
जी।
महाराष्ट्र में भला ही पार्शियल सत्ता में है, लेकिन कांग्रेस पार्टी हिंदुस्तान में विपक्ष में है। कांग्रेस पार्टी ने इस देश में एक जिम्मेदारी के साथ राज किया, सबको लेके चलना, एक जिम्मेदारी के साथ इस देश का विकास कैसा हो सकता है, गरीब तबके का विकास कैसा हो सकता है, सामाजिक विकास कैसा हो सकता है, औद्योगिकरण कैसा हो सकता है, ये जिम्मेदारी के साथ काम निभाया है।
जी।
तो हमारी सोच हमेशा ऐसी रही कि कोई भी मसला चर्चा से हल होता है, कोई भी मसला दूर का सोचो और उस हिसाब से काम करो। तो कभी कोई मसले को इनकैश करना, कोई मसले को विरोध करना करके विरोध करना और कोई भी मसले का पॉलिटिकल विरोध करके ही उसको ख़त्म करना, ये सोच कभी कांग्रेस में डेवलप नहीं हुई।
जी।
और कोई भी काम अगर प्रोडक्टिव काम किया है कांग्रेस पार्टी ने तो उसका क्रेडिट लेने की कोशिश कभी कांग्रेस पार्टी ने नहीं की। तो इसलिए कांग्रेस को यह आदत ही नहीं है विरोध करने की, और कांग्रेस हमेशा सत्ता में रही है और जिम्मेदारी के साथ काम की, इसलिए ये आदत नहीं रहने के कारण हम जो विरोध अपेक्षित है शायद अभी के पॉलिटिकल पार्टी को वो विरोध नहीं कर सकते, क्योंकि हमको वो आदत नहीं, हमारे ऊपर संस्कार नहीं है।
जी। जी।
तो ये शायद हमारी कमजोरी है, ऐसा आपको लगता होगा तो है, लेकिन हमारे ऊपर संस्कार है। हम किसी मामले को विरोध करना करके विरोध नहीं करेंगे, जो गलत हुआ उसको विरोध करेंगे, जो सच जो अच्छा हुआ उसका समर्थन भी करेंगे। लेकिन भारतीय जनता पार्टी दुर्दैव से मैं कहना चाहूँगा कि इस सोच की नहीं है। उनको ऐसा लगता है कि इनको दबाओ, इनको कुचल डालो, ये मानसिकता हमारी कभी नहीं रही और हम कभी ये मानसिकता के साथ काम नहीं करेंगे। इसलिए शायद जनता को लगता है कि हमारा विरोध कम हुआ, लेकिन हम लोग जैसा विरोध करने का वैसा करते हैं। अब देखिए राहुल जी और प्रियंका जी गए कि नहीं, आज भी गए, परसों भी गए। इतना उनके साथ जास्ती की एक प्रधानमंत्री का बेटा, माजी पंतप्रधान का, एक माजी पंतप्रधान का पोता जिन्होंने त्याग किया इस देश के लिए, उसके साथ ऐसा दुर्व्यवहार जनता ने देखा, जनता को अच्छा नहीं लगा। लेकिन बीजेपी को क्या लगता है, देखो हमने किसी की मुरवत नहीं की, कुचल डाला, दबा डाला। लेकिन पब्लिक होशियार है, पब्लिक को ये अच्छा नहीं लगा। लेकिन पब्लिक दूसरी तरफ ये बोलती है कि तुमने जो विरोध करना चाहिए था वैसा विरोध नहीं किया, तुमने रिएक्ट होना चाहिए था, तुमने लाठीचार्ज, तुमने और बीजेपी को बहुत ज़्यादा पुरजोर तरीके से विरोध करना चाहिए था। अरे हम एक सिस्टम के तहत काम करते हैं, हमको वैसा बीजेपी के जैसा विरोध करने की हमारी नीतिमत्ता नहीं है।
समाजकारण एवं राजकारण करते हुए आपके परिवार का किस तरह से योगदान रहा या किसी तरह से उनकी नाराजगी रही?
देखिए, हम लोग मिडिल क्लास फैमिली के लोग हैं और हम लोग माइनॉरिटी में भी आते हैं। बेसिकली गवर्नमेंट के क्राइटेरिया क्राइटेरिया में नहीं है, लेकिन माइनॉरिटी के हम लोग मानते हैं। हमारी सोच लिमिटेड रहती है। अपने बच्चों ने एजुकेशन करना, लिखना, पढ़ना और किसी नौकरी में लग जाना और अपने घर गृहस्थी चलाना, ये सोच हमारे लोगों में थी। मैंने थोड़ी सी बगावत की अपने फैमिली के साथ, कुटुंब के साथ। मैंने कहा कि ग्रेजुएट तक के मैं पढ़ूंगा, आपने मेरे ऊपर खर्चा करना, लेकिन उसके बाद मेरे ऊपर खर्चा नहीं करना। मैं कुछ करना चाहता हूँ, मैं समाज कारण में आना चाहता हूँ, मैं कुछ बिजनेस करना चाहता हूँ। और मैंने उसके तहत इसमें आया भी। उस समय मेरे माता पिता थोड़े नाराज़ हुए, लेकिन बाद में मेरे से एडजस्ट हो गया। मैंने शून्य से विश्व निर्माण किया। मैंने ऐसे ऐसे बिजनेस किया, आपको बताऊंगा तो अभी समय नहीं है, लेकिन मैंने कोई शर्म नहीं किया। मैंने कोई भी बिजनेस करने में कोई शर्म नहीं किया। बिजनेस से शून्य से विश्व निर्माण किया और मुझे माता पिता ने सपोर्ट भी किया। उसके बाद माता पिता के कर्तव्य के बाद मेरा जो खुद का फैमिली का इस्टेब्लिश हुआ इस्टेब्लिशमेंट हुआ, तो मेरे फैमिली ने भी, मेरे मिसेस ने भी सपोर्ट किया और बड़े मतलब सहजता से वो लोग सबका आवभगत करते, क्योंकि हम लोग सोशल लोग हैं, घर में पाँच पचास लोग रोज़ आते हैं, चाय बनाना पड़ता है, सबकी सेवा करना पड़ता है, तो वो बेचारे खुशी से करते हैं। मेरी कोई तकरार नहीं है, बल्कि उनका साथ ही रहता है। तो ये जॉइंट वेंचर है ना, वो लोग भी अगर साथ देंगे तो मैं कुछ सोशली कर सकूंगा, मेरा नाम होगा, वरना वो लोग मुझे साथ नहीं देंगे तो मेरा नाम नहीं होगा, मेरे पास कौन आएगा। तो सपोर्ट है और हम पॉजिटिव है तो हमारी फैमिली भी पॉजिटिव रहेंगी, ऐसे मानने वालों में से मैं हूँ।
सर जी, आने वाले महानगर पालिका चुनाव में किस पक्ष का परचम महानगर पालिका में लहराएगा?
देखिए, व्यापक सोच होनी चाहिए और हम जात पात और आ, संकुचित बुद्धि से अगर पार्षदों को टिकट देंगे तो मुझे नहीं लगता कि कुछ शहर का डेवलपमेंट कर सकेंगे। जिसमें होनहार है, जिसमें कुछ करने की उमंग है, ऐसे अगर अच्छे समाज सेवक चुन के हमने उनको अगर टिकट दिए या पार्षद बनाने की कोशिश की, जनता ने भी ऐसे लोगों का चुनाव किए, तो निश्चित रूप से इस नगर का विकास होगा, इस नगर में डेवलपमेंट आपको दिखेगा। और मैं ये अपील करता हूँ आपके माध्यम से, हर पॉलिटिकल पार्टी ने ऐसे कुछ लोगों को चुनना चाहिए।
कभी-कभी होता है कि ये मेरा आदमी नहीं, वो उसका आदमी है, वो इसका आदमी नहीं, उसका आदमी, तो अच्छे अच्छे लोगों की टिकट काटी जाती है।
जी बिल्कुल।
ये, ये जो कल्चर पॉलिटिकल पार्टी में आया है ना, ये कल्चर का कहीं ना कहीं नायनाट होना चाहिए। भला ही मेरे आपसे मतभेद है, लेकिन आप अगर काम अच्छा कर रहे हैं तो आपको ही टिकट देना चाहिए। इस प्रकार की सोच हमारे पॉलिटिकल पार्टी में आएंगी तो निश्चित रूप से इस महानगर पालिका का या महानगर का रूप अच्छा दिखेगा आपको।
बहुत अच्छा मार्गदर्शन आपके माध्यम से मिला है। अंतिमतः हमारी आवाम को आप क्या संदेश देना चाहोगे?
आपका जो प्रयास है बहुत अच्छा है। आपने समाज के ऐसे बहुत सारे लोगों को बोलता, मराठी में मैं बोलता <laughs> बोलूँगा, या उनको व्यक्त करने के बारे में उनके व्यक्त विचारों से आप आ, सबको अवगत करा रहे, तो कुछ अच्छे पॉजिटिव वेव्स या सोच पब्लिक में जा सकती है। आ, हम ये मानने वालों में से है कि आपका प्रयास बहुत अच्छा है और आपके माध्यम से इस चंद्रपुर शहर के जनता में अच्छा संदेश अगर जाता है तो उसकी सराहना होनी चाहिए। मैं आपको भी धन्यवाद दूंगा, आपके चैनल को भी धन्यवाद दूंगा कि बहुत अच्छा काम आपने चंद्रपुर शहर में चालू किए और निस्वार्थ भावना से किए। मुझे मालूम है कि आप ये सब काम कर रहे हैं, आपको कोई चीज़ की अपेक्षा नहीं है, आपको कोई चीज़ का लाभ भी नहीं होने वाला है, लेकिन चंद्रपुर के जनता के लिए जागृति लाने के लिए शहर में मुझे कुछ देना है, ये भावना से आपने ये काम चालू किया है। आपको धन्यवाद देता हूँ, आपके चैनल को धन्यवाद देता हूँ, नमस्कार करता हूँ।